हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का BHU पाठशाला चैनल में स्वागत है। दोस्तों, BHU पाठशाला एक ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है जो कि इस बार free of cost online study material provide करा रहा है, ठीक है। और जिसको ऑफलाइन स्टडी मटेरियल चाहिए वो स्टडी मटेरियल वाला वीडियो जाके देखे, वहाँ से क्या मेथड है, कैसे उनको परचेजिंग करनी है, वो मेरा स्टडी मटेरियल परचेज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो लोग ऑफलाइन क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं वहाँ पे 3 घंटे की क्लास मिलेगी और संडे को मॉक टेस्ट होगा। उसके लिए डिस्क्रिप्शन में नंबर है, कॉल करके अपना एडमिशन करा सकते हैं, एडवांस एडमिशन भी करा सकते हैं, ठीक है। तो आज मैं बात करूंगा जो मैंने पहले से अनाउंसमेंट कर रखा है फ्री ऑफ क्लासेस का। उसमें बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, जैसे बीए सोशल आर्ट्स है, फिर उसके बाद आपका सोशल, फिर एग्रीकल्चर है, ऐसे ऐसे करके कई सारे कोर्स है जिनका अनाउंसमेंट मैंने कर रखा है, ठीक है। तो बीए आर्ट्स एंड सोशल में जो आपका जीके जीएस का पोर्शन है वहाँ से कितने क्वेश्चन आने हैं, 60 क्वेश्चन आने हैं, ठीक है। तो इस 60 क्वेश्चन के लिए हम अपना जीके जीएस इंप्रूव करेंगे। तो जिसमें मेरा एंशिएंट हिस्ट्री का एक टॉपिक है Indus valley civilization, ठीक है। तो इस टॉपिक को मैं जब तक आप ये वीडियो देख रहे होंगे तब तक आपको चैनल पे ये टॉपिक मिल जाएगा। तो आप इस वीडियो को देखने से पहले उस टॉपिक को कंप्लीट कर लीजिए, तो यहाँ पे इंटरेस्ट बनेगा। अदरवाइज कोई बात नहीं, आप इस टॉपिक को भी देख सकते हैं। तो मैं कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछूंगा, उसके आंसर आपको देने होंगे। तो कोशिश कीजिएगा कि कमेंट बॉक्स में जैसे ही क्वेश्चन पूछा जाएगा उसका आंसर आप दीजिएगा, ठीक है। अगर कुछ इसमें गलतियां हो जाती हैं, कमियां हो जाती हैं, तो आप मुझे व्हाट्सअप कर दीजिएगा, वहाँ से हम लोग इसको सही कर लेंगे। तो देखिए, जो इसमें पहला क्वेश्चन है, ठीक है, Indus valley civilization एक टॉपिक है, आप इसको दिमाग में रख लीजिए। जिनको Notes बनाना है यहाँ से बना सकता है। ये पूरा का पूरा कम से कम 7500 क्वेश्चन होगा, इसको पूरा इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन है वो है हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है। हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल पूछ रहा है, ठीक है। तो देखिए, यहाँ पे जब चैप्टर स्टार्ट हो रहा है तभी यहाँ पे लिखा हुआ है कि 2500 ईसा पूर्व से 750 ईसा पूर्व, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है। इसमें मैंने टाइम नहीं दिया। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं था, ठीक है। देखिए, आप इस वीडियो को देखे होंगे, I think मैंने बता रखा है कि पूरे पृथ्वी पे लगभग 5 जगहों से सभ्यताओं का विकास होता है, ठीक है। 5 जगहों पे सिविलाइजेशन बनती है। मैंने वर्ल्ड मैप बनाया था, उसमें चीज़ों को समझाया था, इसलिए आप इसका आंसर दे सकते हैं। तो जो इसका आंसर है वो क्या है, यूनान की सभ्यता, ग्रीस की सभ्यता, ठीक है। इसको यूनान की सभ्यता ही बोलते हैं। ये मात्र 1400 BC पुराना है, ठीक है, 1400 BC ही पुराना है। और इसके बाद जितनी भी सभ्यताएं हैं वो सभी की सभी एक दूसरे के साइमल्टेनियसली कंटेम्प्रोरी है। मिस्र की सभ्यता, चाहे चीन की सभ्यता, चाहे मेसोपोटामिया की सभ्यता, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन जो है, सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी? इसका आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में दीजिए, ठीक है।
वो चलिए ठीक है, इसका आंसर मैं आपको बताता हूँ। इसका आंसर है ऑप्शन डी, ठीक है, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और सिंध और बलूचिस्तान तक, ठीक है। फिर मेरा चौथा क्वेश्चन है वो सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ से मिले? देखिए घोड़े के अवशेष कहाँ से मिले, मतलब घोड़े के हड्डी की बात कर रहे हैं, तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सुदगाडोर। सुदगाडोर कहाँ है? तो चलिए हम कुछ इस चैप्टर्स में फिर से आपको रिवाइज करा देते हैं। रिवाइज ये करा देते हैं कि ये मैप है इंडिया का, ठीक है, यहीं पे कर मांडा वांडा कहीं पड़ेगा, मांडा, यहाँ पे पड़ेगा आलमगीरपुर, आलमगीरपुर, ठीक है, मेरठ में। मेरठ कहाँ है? यूपी में, दिल्ली से पहले। यहाँ पे पड़ेगा आपका दैमाबाद या दामाबाद, ठीक है, परवरा नदी के किनारे, प्रवरा नदी के किनारे महाराष्ट्र, ठीक है, MH। और आपका इधर कहीं पड़ेगा सुदगाडोर, जो अभी क्वेश्चन में आपको मिला है, सुदगाडोर। मीन्स अगर इनको ऐसे मिलाएंगे तो कुछ ऐसे ट्रायंगुलर आकार आएगा। तो यहाँ से आप ये समझ सकते हैं कि ये सबसे कौन सा है, सबसे पश्चिमी छोर है सिंधु घाटी सभ्यता का। सुदगाडोर पाकिस्तान में पड़ता है, पाकिस्तान के बलूचिस्तान, पाकिस्तान में। ये आपका है आलमगीर, सबसे पूर्वी क्षेत्र, सबसे पूर्वी सीमा आलमगीरपुर मेरठ में पड़ता है। और ये आपका सबसे उत्तरी मांडा जम्मू कश्मीर में, और ये आपका महाराष्ट्र में सबसे दक्षिणी, ठीक है, दैमाबाद। तो इस तरीके से ये जो आकार निकल के ये कैसा है, ट्रायंगुलर है। तो ये दिमाग में आप बनाए रखिए, आगे क्वेश्चन इस पे आएगा। तो मेरा ये हो गया सुदगाडोर, इसको सुरकोटदा लिखा है, सुदगाडोर भी बोल सकते हैं। पांचवा, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? किस प्रदेश में है? राजस्थान में है। <coughs> ठीक है, कालीबंगन का मतलब होता है काले चूड़ियों का स्थान, प्लेस, ऐसा कुछ, तो राजस्थान में है। निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मोहरों के निर्माण के रूप में किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा सेल खड़ी। देखिए हड़प्पा सभ्यता का नाम ब्रॉन्ज सिविलाइजेशन भी है, ठीक है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इसका आंसर कांसा हो जाएगा, कांसा नहीं होगा, इसका आंसर सेल खड़ी होगा क्योंकि सील की बात कर रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? तो किस युग की थी? कांस्य युग, क्योंकि इन लोग ब्रॉन्ज यूज करते थे, ठीक है, ब्रॉन्ज यूज करते थे। फिर देखिए सिंधु घाटी सभ्यता के लोग मुख्य व्यवसाय क्या था? आंसर बताइए जल्दी से इसका। उन लोग देखिए जो इन लोग का जो लाइफ स्टाइल था वो कैसा था? अर्बन था, ये लोग व्यापार किया करते थे, ट्रेड किया करते थे, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे, मैं बताया अभी लाइफ स्टाइल का कैसा था, अर्बन था, शहरी था, नगरीय था। दसवां, सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? तो ईंटों से, क्योंकि शहर में रहते थे इन लोग, इसलिए तो इनको बोला जाता है विकसित थे।
हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो कपास। इन लोग कपास का उत्पादन बहुत करते थे, ठीक है। फिर 12वां हो गया। फिर 12वां क्वेश्चन देखिए। हाँ, निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? तो देखिए हड़प्पा का पूछ रहा है, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा हद कर दी आपने, ह द, ह से हड़प्पा, द से दयाराम साहनी, ठीक है। कब किया था? तो 1921 में, ठीक है। सिंधु सभ्यता का पत्तनगर कौन सा था? मतलब बंदरगाह पूछ रहा है, ठीक है, पोर्ट पूछ रहा है। तो सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा और सबसे फेमस जो बंदरगाह था वो था लोथल, राजस्थान सॉरी गुजरात में पड़ता है। <coughs> गुजरात का जब मैप ऐसे करके ऐसे आते हैं तो यहाँ पे पड़ता है। पैमानों की खोज में यह सिद्ध कर दिया गया कि सिंधु घाटी के लोग माप और तौल से परिचित है। यह खोज कहाँ पर हुई? ठीक है, इसका आंसर जल्दी से बताइए आप लोग। इसका आंसर हो जाएगा लोथल, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए हड़प्पा कालीन समाज किन वर्गों में विभाजित था? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैं ऊपर ले जाता हूँ। हड़प्पा कालीन समाज किन वर्गों में विभाजित था? देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक। मुझे लग रहा है मुझे आपको टाइम देना चाहिए क्या क्वेश्चन, मतलब रुक जाऊं पूछ के, जिससे कि आप भी आंसर दे सको। चलिए ठीक है, अब मैं कोशिश करता हूँ। नेक्स्ट वीडियो से जो भी कमी होगी आप मुझे व्हाट्सअप कर दीजिएगा, मैं उसको ध्यान में रखूँगा। सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? तो हड़प्पा सभ्यता। रीजन क्या है? क्योंकि हड़प्पा में पहली बार खुदाई की गई थी, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण सिंधु सभ्यता के लोगों का चित्रण नहीं करता है? ठीक है, देखिए उनके पास ना विशाल महल और मंदिर थे, ना यो युद्ध घोड़े ये सब रथ, मतलब कहने का मतलब यहाँ पे तो कोई तानाशाही ऐसी चीजें नहीं थी, मतलब कोई यहाँ पे राजशाही जीवन नहीं था। हाँ, देवी देवताओं दोनों की पूजा करते थे, ये हो सकता है सही हो, तो केवल दो वाला सही हो सकता है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर मैं बाद में भी रिप्लाई कर दूंगा, अदरवाइज व्हाट्सअप कर दीजिएगा अगर किसी को डाउट होता है इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 17, ठीक है। 18 क्वेश्चन, इवन आपको किसी भी क्वेश्चन में डिस्कस करना हुआ तो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं। 18, हड़प्पा सभ्यता की खोज मैं पहले बता चुका हूँ 1921 में, और मोहनजोदाड़ो की 1922 में। दिमाग बैठा लीजिए। देखिए हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है, पूछ रहा कौन सी सही है, तो आप इसका आंसर बताइए जल्दी से। हाँ, उन्होंने पशुपति का सम्मान करना प्रारंभ कर दिया था, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा आपको टाइम दिया करूंगा हर क्वेश्चन में। हड़प्पा के लोग की सामाजिक पद्धति थी, आंसर बताइए जल्दी से। उचित समतावादी, ठीक है। 21 क्वेश्चन है, सिंध का फिर है क्वेश्चन ये वाला, क्या नाम था, सिंध का नखलिस्तान मतलब बाग हड़प्पा सभ्यता के किस पुरा स्थल को कहा गया? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा मोहनजोदाड़ो। ठीक है, फिर 21 22 क्वेश्चन देखते हैं। हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का, मैं अभी आपको बताया, इसका आंसर जल्दी से आप लोग बताइए। ए बी सी में से कौन सा होगा? सी, त्रिभुजाकार। ठीक है, फिर देखिए क्वेश्चन है 23 है, आपको मैच कराना है ए बी सी डी में। ठीक है, तो देखिए जो हड़प्पा है वो रावी नदी के किनारे है, मोहनजोदाड़ो जो है वो सिंधु नदी के किनारे है, लोथल जो है भोगा नदी के किनारे है और कालीबंगा घग्गर नदी के किनारे है। तो इसका पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा, सब इन्होंने लाइन से लगा रखा है। ठीक है, फिर उसके बाद है हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिलता है? तो इसका आंसर बताइए, लोथल। इसका आंसर होगा कालीबंगा, कालीबंगा से जोते गए खेत का साक्ष्य मिलता है। ठीक है, फिर देखिए संधव सभ्यता, अच्छा कहीं पे संधव सभ्यता लिखने का मतलब ये नहीं है कि किसकी बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, Indus valley civilization की ही बात कर रहा है, उसका नाम संधव सभ्यता, संधव मतलब सात। हाँ, सभ्यता की ईंटों का अंकलन किस स्थान से मिलता है? तो इसका आंसर हो जाएगा कालीबंगा से। ठीक है, मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? इसका आंसर जल्दी से आप लोग दीजिए, कहाँ पे स्थित है? तो ये है पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। सिंधु सभ्यता के बृहद स्नानागार पाया जा गया है। ठीक है, कहाँ पे पाया गया है? जल्दी से इसका आंसर दीजिए आप लोग, कहाँ पाया गया है? ठीक है, मोहनजोदाड़ो में। चलिए अब देखते हैं यहाँ से कुछ क्वेश्चन। ठीक है, सिंधु सभ्यता की मुद्रा किस देवता के समतुल्य चित्रांकन मिलता है? ठीक है, तो आद्य इंद्र नहीं, इसका आंसर आप लोग बताइए, उसमें इंद्र आए ही नहीं थे, आद्य शिव। ठीक है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? आद्य शिव। देखिए फिर उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में था? तो गुजरात से रिलेटेड कौन सा प्लेस है इसमें? लोथल। ठीक है, लोथल क्या है? सबसे बड़ा बंदरगाह। देखिए बहुत इजी इजी क्वेश्चन है। फिर है मोहनजोदाड़ो का स्थानीय नाम क्या है? तो मोहनजोदाड़ो का स्थानीय नाम क्या है? मृतकों का टीला, माउंट ऑफ डेथ। समझ में आ रहा है आपको? फिर देखिए हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम है, हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम क्या है? इसमें से कौन सा आपको लग रहा है? हड़प्पा सभ्यता का सिंधु घाटी की सभ्यता। ठीक है, ये उसका प्रचलित नाम है।
अब देखिए भैया क्या है, संधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मोहरों में किस पशु का सर्वाधिक उत्खनन हुआ है? इसका आंसर जल्दी से आप लोग बताइए, किसका हुआ है? बैल का। किसका हुआ है? बैल का। सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है किस लिए जानी जाती है बताइए? सिंधु घाटी सभ्यता किस लिए जानी जाती है बताइए? पहला हो जाएगा किसके लिए? अपने अपने नगर नियोजन के लिए। ठीक है, 34 क्वेश्चन देखिए, सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? कौन सा? हड़प्पा कहाँ स्थित है? पाकिस्तान। मोहनजोदाड़ो कहाँ स्थित है? पाकिस्तान। लोथल कहाँ स्थित है? गुजरात। तो आंसर क्या हो जाएगा? गुजरात, मतलब लोथल। 35, भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा था? सबसे पुराना शहर कौन सा भारत में खोजा गया? तो मोहनजोदाड़ो। ठीक है, 36 क्वेश्चन देखिए, भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? हड़प्पा संस्कृति। ठीक है, उसके बाद देखिए 37 क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता के बारे में कौन सा कथन असत्य है? पूछ रहा है कौन सा असत्य है, तो ऑप्शन आप जल्दी से देखिए, इसका आंसर दीजिए। ठीक है, देखिए इसको ब्रॉन्ज सिविलाइजेशन बोला जाता है क्योंकि यहाँ के लोग तांबे का प्रयोग करते थे, इनको लोहे का पता नहीं था, और यहाँ पर लिखा है लोहे से परिचित थे, तो आंसर क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। अब देखिए 38 क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता का उत्तरी सीमा, तो मैं आपको अभी मैप बना के बताया था, आपको समझ में आ रहा होगा ये चीज़ें। ठीक है, इसका आंसर कौन सा होगा मुझे जल्दी से इसका आंसर आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में। ठीक है, चलिए 39 देखिए, मांडा किस नदी के किनारे है? अच्छा, मैं नदी नहीं बताया था ना, मांडा जो है वो चिनाब नदी के किनारे है। कहाँ पड़ता है? जम्मू कश्मीर में। ठीक है, हड़प्पा कालीन स्थल रोपड़ पंजाब किस नदी के किनारे स्थित है? हड़प्पा पूछ रहा है किस नदी के किनारे, बताइए। इसका आंसर बताइए जल्दी से कमेंट करके, बता चुका है मैंने। 40वां। ठीक है, 41 देखिए, हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का मतलब कंजर्वेशन ऑफ वाटर की बात कर रहा है, कंजर्वेशन ऑफ वाटर की बात कर रहा है। इसका सच कहाँ से मिला था? धौलावीरा से। कहाँ से? धौलावीरा से। चलिए अब चलते हैं 42 क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपका 42 क्वेश्चन। ठीक है, क्या है? हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों का सामान तक किस रंग से रंगा हुआ था? कौन सा रंग था इसका? लाल। कौन सा रंग था? लाल। ठीक है, सिंधु सभ्यता निम्नलिखित में किस युग में पड़ता है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी। पहले से लगा हुआ है, परेशान मत होइए।
44 देखते हैं। 44 क्या है? सिंधु घाटी सभ्यता में विकसित अवस्था में निम्नलिखित में किस स्थल से घरों में कुएं के अवशेष मिले? तो इसका आंसर हो जाएगा मोहनजोदाड़ो। ठीक है, मोहनजोदाड़ो मूवी देखे होंगे क्या? मत देखिएगा, वहां से कुछ आपको फायदा नहीं होने वाला है, वो बनावटी मूवी है। सिंधु घाटी सभ्यता को खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है उनका नाम बताइए। तो आपके देखिए दो बहुत फेमस नाम है, दयाराम साहनी और राखलदास बनर्जी। ठीक है, दयाराम साहनी हड़प्पा से रिलेटेड है और राखलदास बनर्जी मोहनजोदाड़ो से रिलेटेड है। तो आगे बैठा लीजिए। अब देखिए रंगनपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी, तो रंगनपुर जो प्लेस है ये कहाँ पड़ता है? इसका आंसर जल्दी से दीजिए आप लोग। रंगनपुर पड़ता है कहाँ पे? गुजरात में। और गुजरात को और क्या बोलते हैं? सौराष्ट्र बोलते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? सौराष्ट्र। हड़प्पा एवं मोहनजोदाड़ो की पुरातत्व खुदाई के प्रभारी थे, प्रभारी पूछ रहा है, ठीक है, आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट में जो हेड थे उनका नाम पूछ रहा है, तो क्या हो जाएगा? Sir John Marshall. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में किस पशु की आकृति जो मुहर पर मिली है जिससे ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी मेसोपोटामिया की सभ्यता के बीच व्यापार हुआ करता था? बताइए। इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, ठीक है, लगा हुआ है लेकिन फिर भी आप क्लियर करके बताइए। 49 डिस्कस भी कर सकते हैं। सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे। देखिए ये वीडियो लगभग 30 मिनट के आसपास चलेगा, जिनको भी जो चीज़ें लाइव पूछनी हो पूछ सकते हैं, मैं अभी चैटिंग पे हूँ। सिंधु कौन सा क्वेश्चन था? 50 था क्या? अच्छा ये था, सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे, ठीक है, तो किस पे? देखिए इन लोग मातृ शक्ति वाले थे, मातृ सत्तात्मक सत्ता हुआ करती थी। इस समय कैसा है? पितृसत्तात्मक है, ठीक है। इनके समय में कैसा हुआ करता था? वुमेन्स एम्पावरमेंट पे बहुत ज़्यादा जोर देते थे इन लोग। निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु स्थल समुद्र पर स्थित नहीं था? पूछा कौन समुद्र पर स्थित। देखिए सुदगाड़ो जो पाकिस्तान है ये भी कहाँ पे था? समुद्र के किनारे था। लोथल तो आपको पता ही है, बालाकोट भी वही था। इसमें जो ये लास्ट ऑप्शन है डी वाला, ये सही होगा, ठीक है। <coughs> ये देखिए आज वीडियोज में थोड़ी मोड़ी प्रॉब्लम अगर आ रही होगी तो नेक्स्ट टाइम से इस चीज़ को सही कर दिया जाएगा। निम्नलिखित में से कौन मोहनजोदाड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा विशाल स्नानागार, ठीक है। फिर देखिए हड़प्पा कालीन लोग ने नगरों में घरों के विन्यास के लिए कौन सी पद्धति अपनाया? ग्रीड पद्धति अपनाया। देखिए उस क्वेश्चन का आंसर मैं पहले ही दे दे रहा हूँ, जहाँ पे मुझे लग रहा है कि मे भी आपको प्रॉब्लम हो, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके जैसे आपके लिए है, चाहे तो आप इसका आंसर दे सकते हैं। 53 क्वेश्चन बहुत ईजी है, पढ़ाया हुआ ही है, दिमाग लगाए बता सकते हैं, ठीक है। फिर भी मैं बता देता हूँ आपको, चलिए डिस्कस करते हैं। लोथल, ठीक है, लोथल से क्या मिला होगा आपको बताइए?
लोथल से क्या मिला होगा? कालीबंगन बताइए किसके लिए मैंने बताया था फेमस है? कालीबंगन किसके लिए फेमस था? जुते हुए खेत के लिए। बी का पहला मिल गया, ठीक है। तो ऐसे भी अगर ऑप्शन मिलाएंगे तो आप इसका आंसर सही निकाल के बता सकते हैं मुझे। चलिए बताइए इसका आंसर, ऑप्शन आपको दिख गया होगा। अब चलिए 54 क्वेश्चन देखते हैं। देखिए 54 क्वेश्चन यहाँ पे है। हाँ, निम्नलिखित में से किस एक हड़प्पा सभ्यता में पाई मोहरों टेराकोटा कलाकृतियों में निरूपण अंकन नहीं हुआ है? ठीक है, पूछ रहा है कौन सा जानवर जो है इस सभ्यता से रिलेटेड नहीं है। देखिए इसका आंसर शेर है। देखिए यहाँ पे चार जानवर आप ध्यान में रखिए, हाथी, घोड़ा, गैंडा और हाथी, गैंडा, बाघ और बाघ भी नहीं, घोड़ा और बैल। ठीक है, फिर है हड़प्पावासी किस धातु से परिचित नहीं थे? ठीक है, इसका आंसर आप बता सकते हैं, इतना कई बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, आप तो पता चल ही गया होगा कि लोहा नहीं जानते थे, लोहा का प्रयोग नहीं जानते थे। ऐसा नहीं है कि लोहा नहीं था, लेकिन लोहा का प्रयोग नहीं जानते थे। निम्नलिखित में से किस स्थान पर युगल समाधान, ठीक है, द्विसौ संस्कार डबल बुरियल का प्रयोग मिला है? ठीक है, ये देखिए बहुत फेमस क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा कालीबंगन। ठीक है, फिर देखिए निम्न हो गया ऊपर का, कपास का उत्खनन सर्वप्रथम सिंधु क्षेत्र में हुआ, जिसे ग्रीक और यूनान के लोग क्या बोलते थे? बताइए इसका आंसर जल्दी से। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सिंडन, पहला ऑप्शन। हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ था? ठीक है, देखिए अब आपको डेली आधे घंटे तो देने ही पड़ेंगे, बहुत लोगों को बोरिंग लग रहा हो तो उनके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, लेकिन अब आधे घंटे तो आप वीडियो देख ही दे ही सकते हैं, और सुबह में आपको लेक्चर मिलेगी तो मतलब कुल मिला के एक घंटे तो हमें देने ही पड़ेंगे, तो ही तो प्रिपरेशन हो पाएगी आपकी। हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ? ठीक है, इसका आंसर दैमाबाद। दैमाबाद कहाँ पड़ता है? महाराष्ट्र। ठीक है, हड़प्पावासी किन किन धातुओं को आयात करते थे? इसका आंसर बताइएगा आप 59 का। ठीक है, आगे चले 60 क्वेश्चन। हड़प्पावासी लाजवर्द भवन निर्माण की सामग्री का आयात कहाँ से करते थे? हिंदुकुश क्षेत्र के बदकंसों से। ठीक है, ऑप्शन दिख रहा होगा। अफगानिस्तान स्थित सिंधु सभ्यता में संबंधित स्थल देखिए, इसमें आप ऑप्शन पहले कट कर दीजिए। तो हड़प्पा कहाँ का है? पाकिस्तान का। दो ही ऑप्शन बचे, क्योंकि यहाँ पे ए भी लिखा हुआ है तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ठीक है, दिमाग से आंसर इसका लगा सकते हैं। कौन से नगर सिंधु सभ्यता के बंदरगाह नगर थे? कौन से नगर सिंधु सभ्यता के बंदरगाह नगर थे? देखिए इसका आंसर तो बहुत ही फेमस है, लोथल, यहाँ पे आया हुआ है और कहीं पे ऐसा कोई नहीं है जो कि बंदरगाह वाला, क्योंकि लोथल क्या था, सबसे बड़ा बंदरगाह था। तो इसका आंसर आप लोग बताइए कौन सा सही हो सकता है 62 का। फिर 63 देखिए, मोहनजोदाड़ो से प्राप्त पशुपति आदि से मुन किन किन जानवरों से अंकन से मिलता है? ठीक है, तो इसका आंसर इनमें से सभी जानवरों का अंकन मिलता है। ठीक है, हो गया, दिख रहा है आपको? हाँ ठीक है, अब आगे चलिए। 64 क्वेश्चन, किस हड़प्पाकालीन स्थल में नृत्य मुद्दा वाली स्त्री का कांस्य मूर्ति प्राप्त हुआ? कहाँ से मिला था डांसिंग गर्ल? इसको डांसिंग गर्ल भी बोलते हैं। डांसिंग गर्ल कहाँ मिली? तो मोहनजोदाड़ो से। कहाँ से? मोहनजोदाड़ो से। ठीक है, 65 क्वेश्चन, किस हड़प्पाकालीन स्थल से पुजारी की प्रस्तर मूर्ति प्राप्त हुई? ठीक है, इसका आंसर लगा हुआ है हड़प्पा। फिर है, किस सिंधुकालीन स्थल से एक ईंट पर बिल्ली छिपा पीछा करते हुए कुत्ते के पंजे का निशान मिला? देखिए इतना डीप आएगा नहीं, लेकिन फिर भी इसका आंसर चौंदड़ा होगा, आंसर लगा लीजिएगा। वैसे ही आपका ये वाला क्वेश्चन भी है, कोई खास क्वेश्चन नहीं है, यहाँ से नहीं आएगा, इससे भी क्वेश्चन नहीं आएंगे, उन लोग बहुत ईजी इजी क्वेश्चन उठाएंगे, don't worry. देखिए क्या है, स्वातंत्रोत्तर भारत में सबसे अधिक संख्या में हड़प्पा युगीन स्थलों की खोज किस प्रांत से हुई? ठीक है, इसका आंसर मुझे बताइए जल्दी से। 68 क्वेश्चन, 69 क्वेश्चन कैंसिल है, 70 क्वेश्चन कैंसिल है, 71 क्वेश्चन कैंसिल है, कोई मतलब नहीं है। ठीक है, अब सीधे बात करते हैं हम लोग 72 क्वेश्चन का। अच्छी क्वेश्चन है, पूछ रहा है, इसमें आपको क्या करना है, मैच कराना है मांडा। ठीक है, तो मांडा में आपको बताया था कि जम्मू कश्मीर से रिलेटेड है, कालीबंगा राजस्थान से रिलेटेड है, ठीक है, राखी गढ़ी। तो अब ऐसे करके आप इसमें से मिला सकते हैं। चलिए आपके एक लिए Reasoning का क्वेश्चन है, मिला के बताइए, दो बता दिया, आगे मैच के बताइए ऑप्शन कौन सा सही होगा। 73 देखिए, हड़प्पा कालीन स्थल में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? ठीक है, हड़प्पा स्थल में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? ये आंसर बार बार आ रहा है इसका एक क्वेश्चन, इसका आंसर आयरन होगा, लोहा की नहीं हुई है। किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए हैं? कौन से जानवर? मैं आपको ऊपर भी बताया था, शेर। ठीक है, चौंदड़ों के उत्खनन का निर्देश किया था, चौंदड़ों क्या हो जाएगा? JH Metcalfe. ठीक है, अब देखिए कुछ आपसे रिलेटेड चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। चौंदड़ो वर्ड आया है तो चौंदड़ों से क्या है, लिपस्टिक मिला है। ठीक है, लिपस्टिक मिला है, इसको आप याद कर सकते हैं। इस तरीके से आपका ये कंप्लीट हो जाता है वीडियो। अगर इसके बाद भी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए ठीक है, लगे रहिएगा, और किसी को कोई टॉपिक में प्रॉब्लम होती है तो वो भी मुझे बता सकते हैं। ओके, धन्यवाद, ऑल the best.
हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को BHU पाठशाला चैनल में स्वागत है। दोस्तों, सबसे पहले उन सभी लोगों को धन्यवाद जिन्होंने अपना नाम और कोर्स डिटेल इनबॉक्स में या मुझे व्हाट्सएप या फिर कमेंट बॉक्स में सेंड किया है, ठीक है। लेकिन अब मैं कुछ इंफॉर्मेशन दूंगा about the free classes of BHU Pathshala, जो BHU entrance के सभी कोर्स के लिए है। तो वो कब से स्टार्ट होगी और इसका विजन क्या है, क्या अहम है और इसके लिए आपको लिंक कैसे आपको मिलेगा, ठीक है। तो देखिए, जो स्टार्ट होने की क्लासेस की डेट है वो 15 फरवरी से स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। 15 फरवरी से क्लास स्टार्ट हो जाएगी। इसका जो विजन है, विजन ये है कि उन लोगों के लिए है जो लोग दूर हैं, जो क्लासेस ज्वाइन नहीं कर सकते, ऑफलाइन मेरी क्लास नहीं ज्वाइन कर सकते और वो फर्जीवाड़े ऑनलाइन परचेजिंग से बच सके दूसरे कोचिंग के, जो कि एक दो वीडियो अच्छा डेमो दिखा के फिर उसके बाद वो जब वीडियो परचेजिंग कर लेते हैं तो उसके अंदर उनको सही डिटेल, सही मटेरियल, सही स्टडी मटेरियल उनको नहीं मिलता है, ठीक है। तो इन सब चीजों को देखते हुए मैंने अपना ये स्टार्ट किया है। उम्मीद करता हूं कि ये आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा और आप इसका फायदा भी उठाएंगे, ठीक है। तो कोशिश यही कीजिए कि जो लोग भी अपना रजिस्ट्रेशन अभी नहीं कराए हैं वो प्लीज अपना नाम और कोर्स डिटेल मुझे व्हाट्सअप कर दे, और जिन लोगों ने इनबॉक्स में सेंड किया वो लोग भी मुझे व्हाट्सअप कर दे अपना नाम और कोर्स डिटेल, बस इतना ही सेंड करना है, ठीक है। और कुछ मत सेंड कीजिएगा, बस नाम और कोर्स डिटेल अपना सेंड कर दीजिए, जिससे कि मैं आपको कुछ वीडियोज के लिंक शेयर कर सकूं और आप उस वीडियो को देख सकें, ठीक है। और आज से मैं एक और सीरीज स्टार्ट करूंगा जिसमें BHU entrance के सभी कोर्स के सिलेबस पैटर्न, पेपर पैटर्न, ठीक है, टाइम ड्यूरेशन, मार्क्स, ये सभी चीजें होंगी। लगभग ये 5-6 सीरीज होंगी जिसमें आपको पूरे BHU entrance के बारे में पता चल जाएगा। लगभग 15 फरवरी से हम लोग पूरी क्लासेस प्रॉपर वे में आपको उपलब्ध करा देंगे। आप इस चैनल से बने रहिए आप, ठीक है। Okay, thank you and all the best.